तो कैसे हो, क्या हाल चाल है? कुछ सूझ नहीं रहा, कुछ टॉपिक आ नहीं रहे, मंदी का टाइम चल रहा है, तो सोचा कि कुछ आपके सवालों के जवाब ही दे देता हूँ। तो फिर पेश है एक और qna स्टार्ट करते हैं सबसे पहले सवाल के साथ। पहला सवाल है, World's Best Phone कौन सा है? अब ये तो थोड़ा अजीब ही सवाल हो गया, मतलब बेस्ट तो देखो अपने अपने हर किसी की अलग डेफिनेशन होती है बेस्ट के लिए। अब मेरे लिए जो वो बेस्ट फ़ोन है वो आपके लिए बेस्ट होगा नहीं होगा, इसकी क्या गारंटी है। अब कोई सैमसंग के S24 अल्ट्रा को बेस्ट बोल सकता है, कोई बोलेगा भाई आईफोन का 15 प्रो मैक्स सबसे बेस्ट है, और कोई बोलेगा कि वीवो का X100 सबसे बेस्ट है, कोई तो नोकिया के कीपैड के फ़ोन को भी बेस्ट बोलता होगा। ब्रो iPhone vs Android किसमें अच्छी 60 fps की गेमिंग होती है? By the way love from MH यानी महाराष्ट्र। अरे भाई थैंक यू, और मेरी तरफ से भी लव। अब देखो प्राइस की बात है, अगर आप बजट मिड रेंज वाले फोन को कंपेयर करोगे तो वहां पर तो आईफोन ही बेटर लगेगा, लेकिन कुछ मिड फ्लैगशिप फ्लैगशिप में ऐसे फोन है जो एप्पल को टक्कर देते हैं, आईफोन्स को टक्कर देते हैं 60 fps के लिए। और एंड्रॉइड के पास एडवांटेज होती है कि कम प्राइस में आप 90 fps में खेल सकते हो, वरना नॉन प्रो मॉडल जो आईफोन के आते हैं उसमें तो 60 fps की ही कर सकते हो। ब्रो आपको सिर्फ फोन के लिए नहीं, Laptop & Desktop कंप्यूटर के लिए भी वीडियो मेड करना चाहिए। दिस वीडियो के लिए मैं वेट करूंगा। Love you from Bangladesh. हाँ देखो Laptop के लिए डेस्कटॉप के लिए मैं वीडियो बनाने का सोच रहा था, लेकिन मैंने इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मैं ये सोचता हूँ कि जिसमें आपकी महारत है वहाँ पर बात करने में कुछ सेंस बनता है। जहाँ पर मुझे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, मतलब मैं Laptop वगैरह यूज़ करता हूँ लेकिन वहाँ पर मैंने ज़्यादा चीज़ें एक्सप्लोर नहीं की। जब मैं करूँगा, ज़्यादा लैपटॉप्स वगैरह यूज़ करूँगा, डेस्कटॉप में कुछ नॉलेज आएगा, तब उस टाइम पे बात करने में सेंस बनता है। और अभी मैं दो चैनल चला रहा हूँ, एक कार का है, एक मोबाइल का है, और वो ही आज मुझे बहुत ज़्यादा हेक्टिक फील कराता है, तो मुझे टीम बनानी पड़ेगी, और जिसके लिए अभी तक अब मेरे पास पैसा नहीं है भाई किसी को पेमेंट देने के लिए, तो फ्यूचर में सोचेंगे इसके बारे में। अब तक तो Stranger Things देख ली होगी आपने, मुझे लगता है ये पिछले qna में जिस भाई ने पूछा था कि Stranger Things देखी क्या, उन्हीं ने सवाल पूछा है, तो नहीं देखी यार, लेकिन फ्यूचर में पूरी कोशिश करूंगा देखने की। अगर iQOO Z9s आया तो कौन सा लेना चाहिए, iQOO Z9 और iQOO Z9s? वो तो डिपेंड करेगा कि iQOO Z9s में कौन सा प्रोसेसर होगा। बात हो रही है 7300 की, अगर 7300 आता है तो Z9 बेटर है, और 7200 आता है तो उसके बाकी स्पेक देखने पड़ेंगे, तो जब लॉन्च होगा तभी ठीक से बात कर पाएंगे इसके ऊपर। iPhone se better gaming phone and camera कौन सा है? तो गेमिंग के लिए तो देखो iQOO 12 भी काफ़ी अच्छा है, iQOO Neo 9 Pro भी काफ़ी अच्छा है। मतलब मैं प्राइस की बात कर रहा हूँ, पचास हज़ार से भी नीचे, वरना पचास हज़ार रुपये में तो आईफोन ही बेटर है अगर 60 fps में खेलना चाहते हो तो। 60 fps के ऊपर जाओगे, 90 fps, 120 fps आपकी अगर ज़रूरत है तो वहाँ पर आपको आईफोन तो वो चीज़ नहीं देगा। फिर सेकेंड हैंड कोई आईफोन खरीदना पड़ेगा 13 14 वगैरह जहाँ पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। और बात रही कैमरा की, तो देखो फोटो की बात हो रही है तो सैमसंग की एस ट्वेंटी थ्री सीरीज अच्छी है, एस ट्वेंटी फोर सीरीज अच्छी है, लेकिन जब वीडियो रिकॉर्डिंग की बात आती है तो वहाँ पर आईफोन थोड़े आगे रहते हैं और एप्पल को भी पता है कि उनकी स्ट्रेंथ, अ, वीडियो रिकॉर्डिंग है, तो वो हर साल इंप्रूव करते हैं उसमें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो एंड्रॉयड के कुछ बेस्ट कैमरा वाले फ़ोन है वो बहुत पीछे है, अ, आईफोन से, बस थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग में थोड़ा सा एडवांटेज रहता है आईफोन के साथ। लेकिन कैमरा के लिए आपको सैमसंग की एस सीरीज काफ़ी बेटर लगेगी। Lava Ka Phone लेना सही है? हाँ लेना चाहिए, बिल्कुल अच्छे फ़ोन बना रहे हैं वो। <clears throat> एक काम करो, बांग्लादेश प्राइस में एक वीडियो बनाओ। भाई ने कितने सवाल पूछे यार, अ, बना डालो गेमिंग फ़ोन के लिए अंडर फिफ्टीन के टू ट्वेंटी फाइव के तक, लव you from Bangladesh. अरे थैंक यू भाई। देखो मैं बना लेता, लेकिन बांग्लादेश करेंसी के बारे में, वहाँ कौन से स्मार्टफोन लॉन्च होते कुछ नहीं, मतलब उसके बारे में प-, पता नहीं है मुझे ज़्यादा, तो थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल है वहाँ की चीज़ें अडॉप्ट करके वहाँ की चीज़ों को जानकर वीडियो बनाना, क्योंकि मैं इंडिया में रहता हूँ तो मेरे लिए बहुत आसान रहता है इस करेंसी में जो चीज़ें हो रही है, जो चीज़ें लॉन्च हो रही है वो बताना। लेकिन जिस देश में मैं नहीं रहता, जिसकी करेंसी के बारे में ज़्यादा पता नहीं है और जहाँ पर जो चीज़ें लॉन्च हो रही है वो मैं ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करता, तो थोड़ा मुश्किल होता है। आगे बढ़ते हैं, iQOO Neo 7 और Infinix GT 20 Pro में कौन सा लेना चाहिए? Pick this brother, support from Tripura. अरे थैंक यू भाई, और मैंने पिक कर लिया आपका क्वेश्चन। iQOO Neo 7 और GT 20 Pro दोनों में सेम प्रोसेसर है, लेकिन मेरे हिसाब से GT 20 Pro सेंस बनाता है क्योंकि नया फ़ोन है वो। Neo 7 पुराना हो चुका है, अगर वो अभी लॉन्च होता तो मैं बोलता कि उससे बेस्ट कोई फ़ोन नहीं है, अ, अंडर 25,000 ले लो या फिर 30,000 ले लो, लेकिन अभी तो मुझे लगता है GT 20 Pro के लिए जाना चाहिए। iQOO Neo 9 Pro is good phone और not, please pick my question. बहुत अच्छा फोन है वो। भाई क्या iQOO Neo 7 20K में लेना सही रहेगा? अभी के टाइम में नहीं लेना चाहिए मेरे हिसाब से। 20K में एक अच्छी डील है, लेकिन वो 1.5 साल हो चुका है उस फ़ोन को आए हुए, तो मेरे हिसाब से तो वो सेंस नहीं बनाता, क्योंकि आप सिर्फ गेमिंग के लिए उसको लोगे तो परफॉर्मेंस हो सकता है वो अच्छी दे, लेकिन बाकी चीज़ों में आप रिग्रेट करोगे कि भाई, उम, थोड़ा पुराना हो चुका है, इन चीज़ों में लैक करता है, उन चीज़ों में लैक करता है। तो मेरे हिसाब से सेल के लिए रुक जाओ, 20,000 रुपये में बहुत अच्छे ऑप्शन मिलेंगे बीबीडी सेल में। सेम भाई ने एक और क्वेश्चन पूछा है, भाई बांग्लादेश की प्राइस में कोई बेटर गेमिंग फ़ोन बताओ अंडर फिफ्टीन के थर्टी के तक, लव यू फ्रॉम बांग्लादेश। मैंने थोड़ा सा देखा लेकिन मुझे ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया, लेकिन जितना मैंने देखा उससे मुझे पोको एक्स सिक्स एक वहाँ पे अच्छा ऑप्शन दिखा, तो उसको कंसिडर कर सकते हो। अभी 20 के बेस्ट परफॉर्मेंस फोन लेने के लिए वेट करना वर्थ रहेगा या मैं 2-3 मंथ वेट करूं? 2 महीने के आसपास वेट कर लो। बीबीडी सेल या फिर अमेजॉन की ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल आ रही है, वहां पर 20,000 रुपए में काफी अच्छे ऑप्शन मिलेंगे और उसके ऊपर मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा, तो थोड़ा सा वेट कर लो। आज के टाइम पे Realme 11 Pro Plus लेना चाहिए? मेरे हिसाब से तो नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अभी Realme की 13 सीरीज आई है, मतलब दो जनरेशन पुराना हो गया। यहाँ पर जब आईफोन दो जनरेशन पुराने लेते हैं तो सोचना पड़ता है, ये तो रियलमी की मिड रेंज वाली सीरीज़ है। और अभी कोई फ़ोन मत ही खरीदो, फिर चाहे वो पुराना हो या फिर नया हो, क्योंकि सेल आने वाली है, उस टाइम पे थोड़ा अच्छे ऑप्शन मिल जाते हैं कम प्राइस में। भाई Laptop के बारे में कुछ बोलो गेमिंग के लिए एंड प्रोफेशनल वर्क के लिए अंडर फिफ्टीन थाउजेंड टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक प्लीज़। अरे यार पच्चीस हज़ार तक कौन सा Gaming Laptop आता है, कम से कम पचास हज़ार रुपये तो इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। भाई मिया खलीफा या सनी लियोनी क्या चुनोगे? मैं तो चुन लूंगा, लेकिन वो मुझे चुनेंगे क्या? <laughs> भाई आपकी कितनी क्रश है? ये क्रश वश के लपड़े में पड़ता ना, मतलब है मेरी, है नहीं मतलब थी मेरी एक, लेकिन बहुत सारी बनाता ना तो शायद यहाँ पे ना होता मैं, मतलब यूट्यूब चैनल नहीं होता मेरे, इतने सब्सक्राइबर नहीं होते और तुम लोग मुझसे सवाल नहीं पूछ रहे होते और मैं उसका जवाब नहीं दे रहा होता। Realme P one versus Vivo T three X कौन सा अच्छा है? दोनों अच्छे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से realme P1 थोड़ा मुझे बेटर लगता है। बीस हज़ार पच्चीस हज़ार में अच्छा फोन बताओ भैया को लेना है, प्रोसेसर अच्छा होना चाहिए ताकि गेम वेम अच्छे से खेल पाए। बीस पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार रुपये में तो दो ऑप्शन आते हैं, पोको एक्स सिक्स प्रो है, इन्फिनिक्स जी टी ट्वेंटी प्रो है, दोनों को कंसिडर कर सकते हो। या फिर मतलब सिर्फ गेमिंग गेमिंग नहीं चाहिए और दोनों ब्रांड के ऊपर ट्रस्ट नहीं है तो रियलमी का नथिंग फ़ोन टू ए आता है, या फिर मोटो एज फिफ्टी फ्यूजन को कंसिडर कर सकते हो। वहाँ पर कर्व डिस्प्ले तो थोड़ा गेमिंग में दिक्कत होगी, लेकिन मेरे हिसाब से सिर्फ गेमिंग गेमिंग ही चाहिए तो इन्फिनिक्स जी टी ट्वेंटी प्रो या फिर आ, कौन सा पोको एक्स सिक्स प्रो। भाई वन मिलियन कब तक कर लेगा और वन मिलियन होने पे अपनी जीएफ का नाम रिवील करना। तुम्हारी सुई वो अभी तक जीएफ पे ही अटकी हुई है। देखो अगर वन मिलियन आज भी हो गया ना तब भी नहीं बता पाऊंगा क्योंकि कोई जीएफ है ही नहीं। अब क्या दोस्त की बताऊं, वैसे उसका भी ब्रेकअप हो चुका है।
मुझे क्यों तोड़ा?
भाई best camera phone thirty K please comment. अरे यार अभी ये क्यू एन ए के टाइम पे सवाल आए, एक मिनट हो गए, अगर थोड़ा सा लेट होते भाई तो चला जाता। Best camera phone thirty K, Moto Edge fifty pro काफ़ी अच्छा है और रिसेंटली अभी मोटो एज फिफ्टी भी आया है, उसको भी कंसिडर कर सकते हो। और वन प्लस इलेवन are भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन भूल कर भी Oppo F twenty seven pro plus को कंसिडर मत करना, वो लीजेंडरी स्मार्टफोन है, वो हमारे औकात के बाहर है। भाई स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर बजट सेगमेंट में क्यों नहीं आ रहे हैं? अगर बात बारह हज़ार तक की हो रही है तो बात बिल्कुल सही है, फोर जेन टू के बाद ऐसा कोई प्रोसेसर दिखा ही नहीं, लेकिन बीस हज़ार तक है। स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन है, उसके बाद सिक्स एस जेन थ्री आया था, लेकिन हाँ कम तो है, मीडियाटेक के ज़्यादा आ रहे हैं। Infinix Note forty X five G कब लॉन्च होगा बोलना भाई प्लीज़। पाँच अगस्त को लॉन्च होने वाला है ना कुछ, लेकिन मैंने देखा फ्लिपकार्ट पे तो उसकी प्राइस भी दिखा रहा है, पता नहीं अब ये कौन सा सस्ता नशा है या फिर सच में प्राइस है वो, लेकिन पाँच अगस्त को देखते दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। कमेंट कर करके थक गया हूँ, आप तो वीडियो, अब तो वीडियो बनाओ। अरे यार तुम्हारे बहुत सारे क्वेश्चन ले लिए मैंने।
पोको एफ सिक्स में कुछ मंथ के बाद कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, एग्जाम्पल डिस्प्ले प्रॉब्लम एक्सेट्रा। देखो पोको का पास्ट ख़राब रहा है, रेडमी के साथ भी हुआ था मदरबोर्ड डेड वगैरह का, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों का ट्रस्ट उठ गया। और ये नॉर्मल बात है क्योंकि एक इतना बड़ा ब्रांड और इतनी सारी चीज़ें उसके साथ होती है तो किसी का भी ट्रस्ट जा सकता है। तो देखो डर तो हर किसी को लगता है, लेकिन इतना बड़ा ब्रांड है तो वो अपना नाम एक बार ख़राब कर चुके हैं, तो दूसरी बार वो बहुत कोशिश करेंगे कि हमारा नाम ख़राब ना हो, क्योंकि और एक बार उनका नाम ख़राब हो गया तो जितनी भी मार्केट उन्होंने इतने साल से बनाई है वो चली जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि उतनी दिक्कत होगी, लेकिन देखो मैं तो खुद बता नहीं सकता कि प्रॉब्लम आएगी नहीं आएगी, क्योंकि वो फ़ोन मैंने तो नहीं बनाया, उसके पार्ट तो मैंने नहीं बनाए। तो कभी-कभी हो जाता है कि रिस्क लेनी पड़ती है, जैसे वन प्लस के फ़ोन में ग्रीन लाइन का इशू आता है, लेकिन मैंने वन प्लस का फ़ोन लिया। अब ये मेरी जिम्मेदारी थी, मैं खुद का डिसीजन खुद ले रहा था कि भाई मैं इस चीज़ के लिए तैयार हूँ या फिर नहीं हूँ। अगर मेरा दिल मानता है कि मैं ये रिस्क ले सकता हूँ तो आप ले लो, नहीं मानता दिल तो आप कोई और फ़ोन ले लो। सिक्सटीन के में नार्जो सेवेंटी प्रो फाइव जी मिल रहा है, eight G B plus two fifty six G B ले लूँ क्या ऑलराउंडर यूज़ के लिए? रिप्लाई प्लीज़ ब्रो। और दो दिल के भी इमोजीज है, मेरी तरफ से एक दिल रख, रख लो। देखो मेरे हिसाब से तो इस टाइम पे कोई फ़ोन खरीदना नहीं चाहिए। मैंने एक वीडियो भी बनाया उसके ऊपर कल, वो जाकर देख सकते हो। लेकिन अगर आपको खरीदना है तो खरीद सकते हो, अच्छी डील है। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी भाई ने पूछा है, भाई बांग्लादेश के, यार मुझे लगता है इस क्यू एन ए में आधे सवाल तो उस भाई ने ही पूछे। आईफोन बेस्ट है या एंड्रॉइड? वो तो पर्सनल चॉइस है। अगर आपको आईफोन अच्छा लगता है तो आपके लिए आईफोन बेस्ट है, मेरे लिए अगर एंड्रॉइड बेस्ट है तो एंड्रॉइड बेस्ट है। लास्ट सवाल है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, क्यों MediaTek 7030 Snapdragon 7 plus gen 2 के साथ ओनली एक फोन है? तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सवाल है और इसके ऊपर मैं ऑलरेडी जवाब दे चुका। हाँ, उसमें सेवेंटी थर्टी इंक्लूडेड नहीं था, लेकिन सेवन प्लस जेन टू के साथ क्यों एक फ़ोन आया था वो मैंने एक वीडियो में बात की थी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो चाहे तो देख सकते हो। तो बस इतने सवाल थे। अगर इसके बाद कोई सवाल पूछ रहा है तो वो मैं वीडियो में पिक नहीं कर पाऊंगा, उसके लिए सॉरी, लेकिन मैं कमेंट में आकर जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता है नेक्स्ट वाले वीडियो में।